नमस्कार फ्रेंट मैं हू लुसी और आप देख़े अपना चैनल लुसेज क्रियेशंग तो चलिए स्टीचिंग देख लेते हैं इसका अपड़ा थोड़ा पतला है इसलिए हम इसके उपर लाइलिंग बिठाएंगे तो लाइलिंग हम इसके हिसे बड़ाबर कट लिया तो पहले हम लाइलिंग बिठा लिते हैं पहले हम बैक पाट करनेकर फिनिसिंग कर लेंगे लाइलिंग के उपर बैक पाट को हम उल्टा साइट रखा यह है फॉर्ण साइट अड़े बैक साइड, तो कपड़े के फ्रॉंट साइड लाइन के उपर रखा, हाप इंच छोड़ कि हम नेक को फिनिसिंग कर लेंगे, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब भीजिए, हाप इंच छोड़ आप नेक को स्ट अब हम इसको काटिंग कर लेंगे, नेक को काटिंग कर लिया, अब नोज लगाएंगे, यह देखिए नोज भी लागा लिया, अब लाइलिन को उल्टासाइड कर लेंगे, अब लाइलिन बिठाओगे तो नेक साइड स्टिशिंग कर लेना, उसके बाद उल्टा करने से ऐसे आपका बैगनेक फिनिसिंग हो जाएगा, दूसरी बार आपको बैगनेक फिनिसिंग करना नहीं पड़ेगा, अब लाइलिन जाएगे तो नेक से पिल्टास हो जल्टास पिल्टास हो जाएगे, जो विया, अब लाइलिए प्रिवगे. पाओ जो शुब के वाओ नाया बाल खाओ वाँ लुट लुट को खाओ लुट के तोरूर साथ decent लुट हुड़ाई बालगर कार इंब लुट को लुट हाँ यह देखे नेग भी फिनिसिंग हो गया और लालिन भी बिटा लिया कभां डाट को फिनिसिंग कर लेंगे इस पाट को भी लालिन भी बिठा लिया यह है उपर का साइट यह है नीचे के साइट ऐसे हम राट के हाप इंच छोड़ के हम स्टीच करेंगे स्टीचिंग कर लिया अब इस पाट को इस पाट के उपर आई से बिठाएंगे और हाप इंच छोड़ के स्टीच देंगे यह देखिए काटोरी तयार है आप हम इस पाट को इसे बिठाएंगे इस साइट से स्टीच करना नीचे से स्टीच करने से यह फिटिंग्स नहीं होगा आप उपर से स्टीच करना हाप इंच छोड़ के हम स्टीच करेंगे यह देको स्टीचिंग का लिया यह जो थोड़ा एक्स्ट्रा हुआ इसको आप काट के निकल देना इसको काटने से आपको मेजर्मेंट् ठीकी रहेगा काटने को स्टीचिंग कर लिया इस पाट के साथ इस पाट को इस पाट के साथ श्टीच करेंगे पाट को ऐसे सिदे साइड धोनो साइड पे राख्यांगे और हाप इंच छोड़के स्टीच देएगे यह देगे इस पाट और इस पाट दोनों सेम आया आप इसके उपर समस्ट टॉप स्टीश देंगे यह देखिए इस पाट को पार्फेक्ट से तैयार हो गया इस तरह हम दूसरा पाट को भी स्टीशिंग कर लेंगे यह देखिए दूसरा पाट को भी स्टीशिंग कर लिया अब हम इसको हूप पट्टी और हूप होल पट्टी बिठाएंगे यह लेफ साइड इस पे हम हूप खोल पुट्टी बिठाएंगे और इसी को इसके उपर रखके श्टॉप स्टीश देंगे यह देखिए हूप होल पुट्टी बिठा लिया अब दूसरी पाट में हूप पुट्टी बिठाएंगे इसको हम सिधा साइड रखेंगे और हापी छोड के स्टीश देंगे पुट्टी को उल्टा साइड रखके इसके उपर और इक स्टीश देंगे अब पुट्टी को उल्टा साइड रखके इसके उपर हूप बिठाके हेमिंग कर लेंगे अब हम फ्रॉंट नेक को फिनिसिंग करेंगे यह देखिए उड़े में पट्टी को काटके रखका अब हाप इंच छोड के हम स्टीश करेंगे इस कोनाय में नॉज देंगे पट्टी को उल्टा करने के लिए नॉज दे दिया आप पट्टी को उल्टा साइड कर लेंगे और इसके उपर और एक स्टीश देंगे दूसरी एक को फिनिसिंग कर लेंगे अब पट्टी को उल्टा साइड करके ऐसे मोर के थेमिंग कर लेंगे अब पट्टी को उल्टी को उल्टा साइड देंगे झाल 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 झाल